नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से लीगल डिक्टेशन शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। हस्तगत प्रकरण में अभियुक्ता लाड बाई मफरूर है। यह निर्णय अभियुक्त रामकिशन की हद तक ही पारित किया जा रहा है। पैरा। इस प्रकरण का उद्भव परिवादिया मौसमी द्वारा लिखित रिपोर्ट प्रदर्श पी पाँच प्रस्तुत करने पर प्रथम सूचना रिपोर्ट संख्या दो सौ चौदह ओब्लिक दो हज़ार एक पुलिस थाना कोतवाली बूंदी में दर्ज करने से हुआ, जिसके तथ्य संक्षेप में इस प्रकार से हैं कि वह रमेश गुर्जर के मकान में किराए पर रहती है। उसका पति ट्रक चालक है। कल रात को उसका पति बाहर गया हुआ था। वह मकान की छत पर सो रही थी। उसी हिस्से के छत पर लालचंद भी सोया हुआ था। बराबर वाले मकान की छत पर रामकिशन अपनी पत्नी के साथ सोया हुआ था। रात के करीब बारह साढ़े बारह बजे की बात है। उसे किसी ने छेड़ा व उसकी छाती व गर्दन पर हाथ लगाया। वह खड़ी हो गई। उसने पूछा, क्या बात है? तो उसने उसके साथ धक्का मुक्की करने लगा तो फिर उसके साथ मारपीट करने पर उतारू हो गया। उसकी पत्नी ने भी उसके साथ धक्का मुक्की की। वह नीचे गिर गई और वो पति पत्नी भाग गए। इसके बाद उसने संभाल की तो उसकी चांदी की चैन व सोने का जंत्र नहीं मिला। वह रात को ही उसके ब्याजी सूजी मीणा के पास चली गई और उन्हें पूरी बात बताई। उसके पति के घर पर ना होने की वजह से वह रिपोर्ट करने नहीं आई।
अब उसका पति आ गया, अब रिपोर्ट करने आ चुकी है, अब इस पर कार्यवाही की जावे। उन्होंने देखा तो रामकिशन था आदि। पैरा उक्त प्रथम सूचना रिपोर्ट पर बाद अनुसंधान मामला धारा चार सौ सत्तावन, तीन सौ चौवन, चौंतीस भारतीय दंड संहिता का पाया और उक्त धाराओं के तहत चालान अभियुक्तगण के विरुद्ध श्रीमान मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट बूंदी के समक्ष प्रस्तुत किया गया। उक्त आरोप पत्र पर श्रीमान मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट बूंदी के द्वारा अभियुक्तगण के विरुद्ध उक्त धाराओं के तहत प्रसंज्ञान लिया गया। तत्पश्चात उक्त प्रकरण नियमानुसार निस्तारण हेतु न्यायालय अतिरिक्त न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम वर्ग क्रम संख्या दो बूंदी को दिनांक अट्ठाईस दस दो हज़ार दो को प्राप्त हुआ। दिनांक दस आठ दो हज़ार पाँच को बहस चार्ज सुनी जाकर अभियुक्त रामकिशन को धारा चार सौ सत्तावन, तीन सौ चौवन भारतीय दंड संहिता का आरोप एवं अभियुक्ता लाड बाई को धारा चार सौ सत्तावन भारतीय दंड संहिता का आरोप पृथक पृथक लिखित में विरचित कर सुनाया समझाया गया, जिसे सुन समझकर अभियुक्तगण ने आरोप अस्वीकार किया एवं अन्वीक्षा चाही। तत्पश्चात उक्त प्रकरण नियमानुसार निस्तारण हेतु हाजा न्यायालय को अंतरित होकर दिनांक पच्चीस छः दो हज़ार ग्यारह को प्राप्त हुआ। पैरा साक्ष्य अभियोजन में अभियुक्त रामकिशन की हद तक अभियोजन पक्ष द्वारा गवाह पी डब्ल्यू एक राजेश, पी डा दो रंगलाल, पी डब्ल्यू तीन शंकर, पी डब्ल्यू पाँच राम प्रसाद, पी डब्ल्यू छः लाड बाई, पी डा सात शिवजी के बयान मौखिक साक्ष्य में लेखबद्ध किए गए। स्टॉप।